Hallo DLG Familie, na wie geht's? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे B1 level का एक टॉपिक जो कि है कि किस तरह से हम German Adjectives को नाउन्स में चेंज कर सकते हैं। Los geht's! सबसे पहले आउटलाइन देख लेते हैं। Part I में हम डिस्कस करेंगे ज़रा सा Adjectives के बारे में ओवरव्यू, उसकी फॉर्म्स कैसे होती हैं, उसकी एंडिंग्स किस तरह से होती हैं। Part II में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम नाउन्स बनाते हैं etwas, viel लगाकर या कुछ और वर्ड्स को लगाकर नाउन्स किस तरह से बनाए जाते हैं। और Part III में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हाइट और काइट को लगाकर Adjectives बनाए जाते हैं और एंड में एक ओवरव्यू होगा कि अगर हम Adjectives से नाउन्स बना लेते हैं तो किस तरह से उसकी एंडिंग्स करनी होती हैं। तो पहला पॉइंट हमारा ये है कि Adjectives हैं क्या। ये हमें मालूमात देते हैं, कुछ बताते हैं कि कोई चीज़ या कोई इंसान कैसा है। और रिसेंटली मैंने बेसिक 100 Adjectives की एक वीडियो बनाई थी एग्जाम्पल्स के साथ, जो कि आपको बहुत अच्छी लगी थी। अगर आपने वो नहीं देखी तो उसको चेक कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Meine Tante ist eine nette Frau. मेरी आंटी एक अच्छी खातून है। दूसरी एग्जाम्पल है Tanja ist krank und sie hat hohes Fieber. तो तानिया बीमार है और उसको है तेज़ बुखार। अगर आप नोट करें तो इन दो एग्जाम्पल्स में हमने तीन तीन Adjectives दिए हैं। यह है पहला नेट, जो कि एंडिंग लगी है Frau की वजह से nette Frau। उसके बाद है krank बीमार, जो कि प्लेन लगा है, और उसके बाद है hohes। वैसे तो ये hoch होता है, एंडिंग लगी है ए एस की, तो hoch कहते हैं हाई को, तो hohes की एंडिंग Fieber की वजह से लगी है। ये एंडिंग्स किस तरह से लगती हैं इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। और जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं कि Adjective की फॉर्म्स कैसे बदलती हैं। तो जब भी आपने किसी भी Adjective की फॉर्म्स चेक करनी है, आप जाएंगे डिक्शनरी पर, वो Adjective एंटर करेंगे और यहाँ पर आपको उसकी फॉर्म्स दिखेंगी। ये उसकी बेसिक फॉर्म होएगी, ये उसकी कंपैरेटिव और ये उसकी सुपरलेटिव फॉर्म होती है। इसको हम एग्जाम्पल्स के साथ डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि Sarah ist klein, सारा छोटी है। Sarah ist kleiner als Ali, सारा अली से छोटी है। ये नोट करें कि उसकी हमने जब कंपैरेटिव फॉर्म यूज़ की तो उसके बाद हमने als लगा दिया, जो कि then के मतलब में हम लेंगे कि अली से छोटी है ना, ठीक है।
और तीसरी एग्जाम्पल है Sarah ist am kleinsten, सारा सबसे छोटी है। तो थर्ड जो फॉर्म हमने लगाई वो वैसे के वैसे लगा दी जैसे कि हमें यहाँ पर दिख रही थी। ज़रा सी बात हो जाए एडजेक्टिव एंडिंग्स की, तो German Adjectives अपने बाद कुछ एंडिंग्स लेते हैं जो कि ये सभी हो सकती हैं। अब इसमें से कौन सी कहाँ पर यूज़ होगी उसके लिए हमें टेबल्स को याद करना होता है। अगर इसके बारे में आपको डिटेल्स चाहिए तो मैं एक वीडियो लिंक कर दूंगी जिसमें मैंने डिटेल के साथ टेबल्स दिखा कर डिस्कस किया है कि कहाँ पर किस टेबल में कैसी एंडिंग होएगी इन Adjectives के साथ, तो उसको आप चेक कर सकते हैं। लेकिन एग्जाम्पल्स देखनी तो बनती हैं, जैसे कि आइन आल्टेस राडियो, एक पुराना रेडियो। यहाँ पर छोटी सी आपके लिए टिप है कि जब भी आप किसी वर्ड के साथ ए एस की एंडिंग देखें हमेशा गेस कर लें कि वो नाउन न्यूटर होगा। और अगर हम डेफिनेट आर्टिकल के साथ यही वर्ड्स लगाएंगे तो हो जाएगा das alte Radio, the old radio. Note करें कि कुछ भी फ़र्क नहीं आया, जस्ट एंडिंग्स और आर्टिकल्स चेंज हुए हैं। अब हम देखते हैं कि किस तरह से हम कुछ वर्ड्स को लगाकर उनके साथ नाउन्स बना सकते हैं। जैसे कि कुछ Adjectives जब etwas और viel के साथ लगते हैं तो उनको हम नाउन्स में चेंज करके यूज़ कर सकते हैं। Zum Beispiel, ich möchte etwas Süßes essen. Adjective तो होता है süß, मीठा, लेकिन यहाँ पर ये कैपिटल लेटर दिखा रहा है कि ये एक नाउन बन गया है। तो मैं खाना चाहती हूँ कुछ मीठा। इसी तरह ich kaufe mir morgen etwas Schönes zum Anziehen, कि मैं ख़रीदती हूँ अपने लिए कल कुछ प्यारा पहनने के लिए। आप नोट करें कि यहाँ पर दो दो नाउन्स बन गए, एक ये जो कि एक एडजेक्टिव से बना और एक ये जो कि एक वर्ब से बना। फील के साथ एग्जाम्पल है Hier gibt es viel Neues zu entdecken. यहाँ पर बहुत कुछ नया है डिस्कवर करने के लिए। और ये चेक करें एक zu-Satz बना है। और इस पॉइंट की लास्ट एग्जाम्पल है In dieser Bewegung steckt viel Gutes, कि इस हरकत में या एक्सरसाइज में छुपा है बहुत अच्छी चीज़ या अच्छी बात, ठीक है। तो इस तरह से हम ए एस के साथ भी डिफरेंट Adjectives को नाउन्स में बदल सकते हैं। तो इनके साथ जब आप इनको लगाएंगे तो हम नाउन करके इनको यूज़ करते हैं।
फिर कुछ Adjectives से न्यूटर नाउन्स भी बनते हैं और ये कैसे, ये देख लेते हैं, जो कि एंड में ए को ऐड करके बनेंगे। एग्जाम्पल्स के साथ ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा। जैसे कि das Gute, the good thing, अच्छी चीज़, das Neue, कुछ नया, the new, das Fremde, Fremd से, Fremd कहते हैं फ़ॉरेन को, जो पराया हो, दूसरे मुल्क का हो उसको, तो das Fremde हो जाएगा। तो आपने नोट किया कि सभी के एंड में ए लगा था और ये सभी न्यूटर हैं। हाइट और काइट को यूज़ करके बहुत सारे Adjectives हम बनाते हैं, जैसे कि इसमें हम एग्जांपल्स देखने लगे हैं। Schön है प्यारा या प्यारी, तो die Schönheit हो जाता है खूबसूरती। आप नोट कीजिएगा कि हाइट और काइट जितने भी वर्ड्स के एंड में लगता है वो हमेशा फेमिनिन होते हैं। इसी तरह trocken कहते हैं ड्राई को, खुश्क, तो die Trockenheit खुश्की, कहत साली को कहते हैं जर्मन में die Trockenheit। Krank बीमार, die Krankheit बीमारी। Flüssig कहते हैं लिक्विड को, इसी से नाउन बन जाता है die Flüssigkeit। Tätig कहते हैं काम पर होना, मसरूफ़ होना, तो इससे बन जाएगा die Tätigkeit, काम को, ऑक्यूपेशन को कहते हैं। लास्ट एग्जाम्पल है freundlich, दोस्ताना, die Freundlichkeit, दोस्ती। Part III में हम ये देखने लगे हैं कि ये जो Adjectives बन रहे हैं ये किस तरह से बन रहे हैं, इसको बनाने का एक ख़ास तरीका भी होता है। जैसे कि der bekannte Mann कहते हैं उस आदमी को जिसको हम जानते हों, the known man के मतलब में इसका मतलब आता है, bekannt known वाकिफ़ को कहते हैं। तो आप नोट करें कि इसको हम और किस तरह से कह सकते हैं, der Bekannte, the known, उस बंदे को जिसको हम जानते हों लेकिन वो मस्कुलिन हो। तो, तो अब हम देखते हैं कि अगर इनको फेमिनिन बनाना है या मस्कुलिन रखना है और किस केस में इसको कैसे हम करेंगे यूज़। तो जब भी इस तरह से Adjectives नाउन में बदलें तो हम उसका एक फिक्स्ड पैटर्न रखते हैं जो कि ग्रामर में होता है, और वो कैसे, वो ये है कि उसकी कुछ एंडिंग्स हम लगाएंगे और उनके मीनिंग्स में चेंज नहीं आएगा, और इन एंडिंग्स को यूज़ करके हम डिफरेंट केसेस में इस्तेमाल करते हैं और ये एंडिंग्स हमें याद करनी होती हैं।
अब आप नोट करें कि ये जो है वो मस्कुलिन है सारे, ये फेमिनिन है डिफरेंट केसेस में और ये प्लूरल में है। प्लूरल जब डेफिनेट आर्टिकल्स के साथ आएँ तो उनकी एंडिंग हमेशा ए एन की होती है। अब आप क्या ये तो नहीं सोच रहे कि इस टेबल में न्यूटर नाउन्स कहाँ गए? तो यहाँ पे ये बात बतानी है कि ज़्यादातर Adjectives जब हम नाउन्स में चेंज करते हैं तो वो या तो मस्कुलिन या फेमिनिन में चेंज होते हैं, ख़ास तौर पे वो लफ्ज़ जो कि किसी इंसान की क्वालिटी होते हैं। तो Adjectives न्यूटर नाउन्स में भी बदलते हैं, लेकिन वो बहुत कम होते हैं। अगर वो बनेंगे तो फिर उनकी भी वही एंडिंग्स लगा करेंगी जो कि डेफिनेट इनडेफिनेट आर्टिकल्स में न्यूटर नाउन्स लेते थे, जो कि मैंने ऊपर दी गई वीडियो में अटैच कर दिया है, उसमें आप उसको चेक कर सकते हैं। जाते जाते हम चारों केसेस की एक एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो पहली एग्जाम्पल ये है, Die Kranke muss zum Arzt gehen। ये हमने नॉमिनेटिव केस की ली है जो कि यहाँ पर है। तो हमें वर्ब की फॉर्म देखकर और ये आर्टिकल देखकर पता चल जाता है कि ये किसी बीमार औरत की बात हो रही है और वो एक औरत है। तो इसको आम तौर पे आप कैसे लिख सकते थे? Die kranke Frau muss zum Arzt gehen। वहाँ पे आप kranke के के को छोटा लिखते। लेकिन जब आप A zwei और B eins level पर आते हैं तो आपको Adjective से जब चेंज करते हैं नाउन्स, उनको समझना और उनको बनाकर यूज़ करना भी आना चाहिए ताकि आपके राइटिंग में ज़बरदस्त से मार्क्स आ सकें। तो अगर यहाँ पर एक बीमार आदमी होता तो उसको आप कैसे लिखते, गेस करें और मेरे साथ शेयर कीजिएगा आंसर कमेंट सेक्शन में। दूसरी एग्जाम्पल आकुजाटिव की है जो कि ये रही, Dieses Medikament ist nur für Erwachsene। ये दवाई है सिर्फ ग्रोन अप्स के लिए। Erwachsene कहते हैं ग्रोन अप्स को, बड़े लोगों को, तो ये बच्चों के लिए नहीं है। तो इस तरह के भी आप नोटिस पढ़ते हैं जब दवाई वगैरह लेके आएँ या कोई खाने पीने की चीज़ें कि ये बच्चों के लिए हैं कि नहीं हैं, और इस तरह की चीज़ें वहाँ पर लिखी होती हैं। डाटिव की एग्जाम्पल मैंने फ्रेम्ड के साथ ली है, वही जो हमने ऊपर देखा था फ़ौरन के मतलब में। तो hast du schon mit dem Fremden gesprochen, क्या तुमने उस बंदे से बात कर ली है जो कि अनजाना है, फ़ौरन है। तो ये परफेक्ट में हमने सेंटेंस बनाया है। लास्ट एग्जाम्पल है गेनेटिव की, In Deutschland steigt die Zahl der Arbeitslosen। Germany में बढ़ रहा है नंबर किसका? जॉबलेस लोगों का। तो ये देखें कि ये गेनेटिव में हमने इस्तेमाल किया और ये प्लूरल यूज़ हुआ है। वैसे एडजेक्टिव इससे था आर्बाइट्सलोस, जो कि होता है जॉबलेस के मतलब में।
इस वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। ये आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। क्या इसने आपकी हेल्प की है? अगर हाँ तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, इनको सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चीज़।